नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे channel Suman Kitchen में आप सभी का। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही जल्दी और इजी तरीके से बन जाने वाली दलिया की recipe. बहुत ही हेल्दी होता है, तो चलिए देखते हैं इस दलिए को जल्दी से कैसे बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पे गैस ऑन करके रख दिया है कुकर और इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच घी। घी मेल्ट होने के बाद यहाँ पे मैं डालूँगी आधी चम्मच जीरा। अब मैं इसमें डालूँगी एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके, आप चाहें तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। अदरक डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। आप यहाँ पे मिर्च कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। इसे एक मिनट हम अच्छा से भून लेंगे। अच्छा से भून जाने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे धुला हुआ दाल और यहाँ पे दलिया दोनों मैंने मिक्स करके धो लिया है। उसके बाद अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी। तो आप यहाँ पे मूंग का दाल डालें, मैं यहाँ पे अरहर का दाल डाल रही हूँ। दलिया में मूंग का दाल सबसे बेस्ट होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें डाल दिया है दलिया और दाल दोनों को। अब इसे एक से डेढ़ मिनट में घी के अंदर अच्छा से भून लूँगी। यहाँ पे गैस मेरा मीडियम फ्लेम पे है, तो आप देख सकते हैं अच्छा से भून चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी पालक। तो यहाँ पे बहुत सारे मैं पालक डाल रही हूँ, आपको जितना पसंद हो उस हिसाब से डालें। और और भी यहाँ पे वेजिटेबल डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, जैसे गाजर, मटर, जो कुछ भी आपको डालना है तो डाल सकते हैं यहाँ पे। तो एक से डेढ़ मिनट और मैं इसे भून लूँगी पालक के साथ। उसके बाद इसमें मैं मसालों को डालूँगी। थोड़ा सा मसाले डालेंगे, ज़्यादा नहीं मसाला डालना है हमें। तो यहाँ पे मसालों में सबसे पहले मैं हल्दी पाउडर डालूँगी, वो भी दो से तीन पिंच यानी कि वन फोर टेबल स्पून। और उसके बाद से वन फोर टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर मैं डाल दूँगी। और टेस्ट के हिसाब से आप यहाँ पे नमक ऐड कर दें। और मैं यहाँ पे मैगी मसाला आधी चम्मच डाल रही हूँ, आप टेस्ट के हिसाब से कोई सा भी मसाला डाल सकते हैं। और एक टमाटर यहाँ पे बारीक करके मैंने डाल दिया है। अब इन सब चीज़ों को मैं एक से डेढ़ मिनट तक अच्छा से भून लूँगी इस तरीके से चलाते हुए। उसके बाद इसमें मैं पानी ऐड कर दूँगी। पानी यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा डालना पड़ेगा क्योंकि दलिया जो है वो पानी को बहुत ज़्यादा सोख करता है। तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी डाल दिया है, लेकिन और भी पानी मैं डालूँगी। तो ये देखिए अभी पानी कम लग रहा है, तो मैं डेढ़ कप के करीब और पानी मैंने डाल दिया है। तो एक कप दलिया के अंदर मैं तीन से साढ़े तीन कप पानी डालकर और इसका ढक्कन लगाकर मैं तीन विसिल आने तक इसका मीडियम फ्लेम पे मैं विसिल ले लूँगी। ये देखिए विसिल आ चुका है। तो इसे ठंडा होने के बाद मैं खोलकर दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा बनकर दलिया तैयार हो गया है। ये देखिए इतना ही चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। तो ये परफेक्ट दलिया बनकर रेडी हो गया है। तो दलिया की recipe कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा घी डालकर और मिक्स कर दूँगी, जिससे और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। तो हमने यहाँ पे इसे मिक्स कर दिया है, सर्व कर लिया है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी त्यौहार चल रहा है, सफाई चल रहा है, तो इसमें आप फटाफट ये हेल्दी नाश्ता के तौर पे या रात के डिनर में कभी भी इसे फटाफट बनाकर और बहुत ही हेल्दी होता है तो इसे खा सकते हैं और जल्दी से बना भी सकते हैं। तो मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.